हेलो दोस्तों, tech news में आप लोग का स्वागत है और आज की tech news शुरू करते हैं। उससे पहले आपको एक ही चीज बता दूंगा कि जुलाई के महीने के अंदर यहाँ पे बहुत सारी unboxing हमारे चैनल पे होने वाली है, क्योंकि काफी सारे फोन लॉन्च होने वाले हैं और मैं एक टॉप अपकमिंग स्मार्टफोन्स जो लॉन्च होने वाले हैं india के अंदर उसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, तो वो भी आप लोग को बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। बस इतना ही था, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और फटाफट से यहाँ पे आज की tech news जो वो शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए। तो पहली खबर की बात करें तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे वन प्लस से। वन प्लस यहाँ पे बताया जा रहा है कि वन प्लस सिक्स का एक रेड कलर वाला वेरिएंट जो वो लॉन्च करेगा, जो आपको सेकंड जुलाई को जो वो देखने को मिल सकता है और शायद से हमें सेकंड जुलाई को ये साइमल्टेनियसली india के अंदर भी जो वो देखने को मिल सकता है, ऐसी भी खबरें आ रही है। और यहाँ पे आप देखेंगे कुछ लाइव पिक्चर जो वो लीक होकर आ गई थी, बड़ा चमकीला सा आपको यहाँ पे वन प्लस सिक्स का रेड वेरिएंट दिख रहा है जो कि ग्लॉसी बैक आपको देखने को मिल रहा है। साथ में कुछ टीजर भी उन्होंने यहाँ पे बताया था, उसमें कुछ ज्यादा हिंट नहीं, बस बस रेड कलर दिखाई दे रहे थे। और एम के बी एच डी यहाँ पे उन्होंने भी अपने एक फोटो में ट्विटर के ऊपर ब्लैक के पीछे आप देखेंगे रेड कलर वाला वेरिएंट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो कुछ रेड कलर का वेरिएंट भी आपको मिलेगा वन प्लस सिक्स के अंदर। अगर आप सोच रहे थे यार रेड कलर मुझे चाहिए तो जुलाई सेकंड जुलाई का वेट कर लीजिए, क्या पता शायद से india में भी आ जाए, तो आप जाके इसको जो वो परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जापान के अंदर एक ऐसी technology जो वो फिर से देखी गई है जहां पे जो स्टोर के अंदर सिक्योरिटी कैमरा होते हैं ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा यहाँ पे चोरों को जो वो डिटेक्ट करेंगे। इसका मतलब ये होता है कि ये जो कैमरा है इसका नाम है ए आई गार्डमैन। ये क्या करेगा कि स्टोर के अंदर जहां भी अगर चोरी होती है और सस्पिशियस बिहेवियर होता है उस पर्सन का, तो ये उसको डिटेक्ट कर देगा और उस एप्लीकेशन के द्वारा स्टोर के यहाँ पे जो मैनेजर होता है उसको यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन दे देगा। तो ये कुछ इस तरीके के कैमरा उन्होंने डेवलप किया है जो दो हज़ार डॉलर के आसपास इसकी प्राइस होगी और यू एस, यूरोप और एशिया की कई जगहों पे इस कैमरे का जो इस्तेमाल किया जाएगा स्टोर के अंदर। लेकिन हालांकि एक सिस्टम है तो इसमें शायद से कुछ मिस्टेक्स भी हो सकती है, कभी कभी आम आदमी भी अगर जाते कुछ करते तो शायद से उसको भी ये गलती से बता भी देता है। तो ऐसे कुछ चीजें यहाँ पे हो रही है, देखते हैं कि कितना जल्दी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए किसी ने सही कहा था कि जापान, चाइना वगैरह जो ये कंट्रीज है ना, ये दुनिया से यहाँ पे दस साल जो वो आगे चल रही है। तो यहाँ पे वीवो की तरफ से खबर आ रही है और वीवो ने यहाँ पे सबको सरप्राइज कर दिया है इंडोनेशिया के अंदर और वीवो ने अपने वी नाइन का सिक्स जी बी रैम वाला वेरिएंट वहां पे जो वो लॉन्च कर दिया है सिर्फ बीस हजार रुपए की इसकी प्राइस। लेकिन सबसे बड़ा सरप्राइज ये है कि आप लोग को इसके अंदर स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी वाला प्रोसेसर मिल रहा है। अब मुझे नहीं पता कि वीवो ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि india के अंदर बाईस हजार रुपए या तेईस समथिंग कुछ लॉन्च हुआ था, तो उसके अंदर स्नैपड्रैगन का सिक्स ट्वेंटी सिक्स था, तो ये वहां पे बीस हजार के अंदर स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी दे दिया। लेकिन कैमरे में थोड़ा सा डाउनग्रेड कर दिया है, क्योंकि यहां पे जो आपको मिलता था वो सिक्सटीन प्लस फाइव का डुअल कैमरा था, तो वहां पे आप लोगों को थर्टीन प्लस टू का डुअल रियर कैमरा है और सेल्फी यहाँ पे ट्वेंटी फोर का था, तो वहां पे सेल्फी थर्टीन मेगापिक्सल का कर दिया है। तो ये डाउनग्रेड के अंदर कुछ कैमरे के साथ में आया, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी और छह जीबी की रैम दे रहा है। और हो सकता है क्या पता वीवो india में भी हमें ऐसे सरप्राइज देते। अगर ऐसा होता है इस प्राइस में आता ना तो मेरे हिसाब से बहुत ही कमाल हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्रांस के अंदर एक डेवलपर है जिनका नाम है गुस्तावे, उन्होंने यहाँ पे एकदम से कमाल कर दिया है और उन्होंने यहाँ पे एक विंडोज टेन का मोबाइल था उसके अंदर यहाँ पे चार ऑपरेटिंग सिस्टम चला के जो वो बता दिए। जी हाँ, एक टाइम पे आप चार ऑपरेटिंग सिस्टम इस मोबाइल के अंदर जो वो यूज कर सकते हैं, जैसे कि बूट स्क्रीन से आप यहाँ पे किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में साइमल्टेनियसली बूट कर सकते हैं, जैसे कि इसमें Windows eight, Windows ten core, I O T, Windows ten और विंडोज टेन मोबाइल। जी हाँ, ये सारे के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम आपको एक मोबाइल के अंदर मिलते हैं और वो बूट करके एक वीडियो बनाए तो उन्होंने बता रहे थे कि सबके अंदर कैसे जो वो चलता है। जी हाँ, तो ये सबूत भी उन्होंने यहाँ पे बताया था। और विंडोज टेन का मोबाइल अभी यहाँ पे आप सब सभी लोगों को बताया कि इतने ज्यादा नहीं चलते हैं, तो माइक्रोसॉफ्ट के इस वाले फोन में उन्होंने इतना बड़ा कमाल करके बता दिया। अब देखते हैं कि यहाँ पे इस पे कितनी चर्चा होती है, क्या होता है, क्योंकि अगर हो सकता है तो आने वाले समय के अंदर में ऐसे भी फोन मिलेंगे जिसमें हम साइमल्टेनियसली यहाँ पे काफी सारे ऑपरेटिंग सिस्टम चला सकते हैं, जो यहाँ पे इस डेवलपर ने हमें जो वो प्रूफ करके बता दिया। तो Xiaomi की तरफ से यहाँ पे खबर आ रही है और Xiaomi का जो Mi Mix three हमें इस साल सितंबर के महीने में जो वो देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे Xiaomi का जो Mi Mix to था वो भी आपको पिछले साल सितंबर में ही देखने को मिला था और Mi Mix to S उसके तीन महीने बाद ही जो वो आ गया था। और अब यहाँ पे जो Mi Mix three आएगा ये आपको टोटली न्यू डिजाइन में जो देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो Mi Mix to और टू एस आपको मिला था उसमें नीचे की तरफ आपको थोड़े से जाड़े से बेजल्स मिले थे जिसमें आपको सामने का सेल्फी कैमरा जो वो देखने को मिला था। लेकिन Mi Mix three जो है आप देखेंगे एक लाइव पिक्चर लीक होकर आ गई थी, ना ऊपर ना नीचे ना लेफ्ट और राइट, बिल्कुल भी आपको बेजल्स देखने को नहीं मिल रही है। और बताया जा रहा है कि वीवो के नेक्स्ट जैसा ऊपर की तरफ आपको पॉपअप कैमरा मिलेगा जिसमें आपको सेल्फी कैमरा मिलेगा। तो कुछ इस तरीके का नियर बेसल डिस्प्ले वाला फोन आपको देखने को मिल सकता है Mi Mix three, जो बहुत जल्दी हमें सितंबर के महीने में जो देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे एप्पल की तरफ से खबर आ रही है और एप्पल यहाँ पे गूगल के मैप्स को कंपीट करने के लिए एक नया अपडेट लेके आने वाला है और अपने Apple Maps को एकदम से रीडिजाइन कर देगा और हर एक चीज को यहाँ पे टोटली चेंज कर देगा अपने एक नए अपडेट के अंदर जो आपको आईओएस ट्वेल्व के अंदर जो वो देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पे इतना डिटेल में आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेगी जो एप्पल ने ये बताया कि आपको और कोई मैप्स में जो वो देखने को नहीं मिलेगी। हर चीज को यहाँ पे एकदम से रीडिजाइन कर देगा और हर चीज यहाँ पे और प्राइवेसी का भी यहाँ पे जो वो ध्यान दिया जाएगा। अगर स्ट्रीट व्यू में आप जाते हैं तो गाड़ियों के नंबर और लोगों के फेस वगैरह को भी अच्छे खासे जो वो ब्लर किया जाएगा। ऐसी चीजें यहाँ पे एप्पल यहाँ पे जो वो बता रहे हैं। तो एप्पल का जो मैप्स है इसमें अगर आप आईओएस डिवाइसेस यूज करते हैं, आईओएस ट्वेल्व यूज करते हैं, तो बहुत जल्दी आप लोग एक बहुत ही बड़ा अपडेट एप्पल के मैप में जो वो देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे अप्रैल के महीने की जो वो रिपोर्ट आ चुकी है सारे टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर की अपलोड और डाउनलोड स्पीड की, जहां पे जियो ने यहाँ पे नंबर वन पोजीशन जो वो हासिल कर दिया है डाउनलोड स्पीड के अंदर, लगभग से नाइनटीन एम बी पी एस की स्पीड को टच किया है जियो ने। उसके बाद आपको देखने को मिलता है एयरटेल, उसके बाद आता है वोडाफोन और उसके बाद आता है आइडिया। एयरटेल आता है नाइन पॉइंट टू पे, वोडाफोन आता है सिक्स पॉइंट फाइव और आइडिया यहाँ पे आता है डाउनलोड में सिक्स पॉइंट थ्री सबसे लास्ट में। लेकिन आइडिया ने यहाँ पे अपलोड में बाजी मार दिया है, सिक्स एम बी पी एस के ऊपर आपको अपलोड में मिलती है आइडिया की। उसके बाद जियो आता है फाइव एम बी पी एस पे, उसके बाद वोडाफोन और लास्ट में आपको एयरटेल देखने को मिलता है। तो ये रिपोर्ट यहाँ पे आई थी। हालांकि ज्यादा यहाँ पे बताया जा रहा है कि लोगों की जो नीड होती है वो डाउनलोड स्पीड की होती है, क्योंकि हम यूट्यूब के वीडियोस वगैरह की जो भी चीजें डाउनलोड करते हैं वो डाउनलोड में कैलकुलेट होता है और जो अपलोड में होता है वो ज्यादातर आप अपलोड करते हैं या कुछ सेंड वगैरह करते हैं किसी को कोई चीज तो वो अपलोड में जाता है। तो डाउनलोड की ज्यादा नीड है जो जियो ने यहाँ पे एकदम से बाजी मार दिया है। तो यहाँ पे ओप्पो का जो फाइंड एक्स है फाइनली यहाँ पे चाइना के अंदर जो वो लॉन्च हो चुका है और ये जो फोन है वहां पे जिस प्राइस के अंदर गया ये काफी कम प्राइस में गया है कंपेयर टू जो ऑफिशियली ये ग्लोबली लॉन्च हुआ था।
जहां पे एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट इसकी जो प्राइसिंग देखी गई है फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज की। ऑब्वियसली इसके अंदर आप लोग को स्नैपड्रैगन का एट फोर्टी फाइव मिलता है और एट जीबी की रैम मिलती है। और दो सौ छप्पन जीबी वाला जो वेरिएंट है वो सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज का गया है, जो ये एक्चुअली में सेवेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज के आसपास जो वो ऑफिशियली लॉन्च हुआ था, ग्लोबली की मैं बात कर रहा हूँ। और जो उनका लैम्बोर्गिनी वाला एडिशन है वो एक लाख तीन हजार का है, जो मेरे ख्याल से एक लाख चौंतीस हजार के आसपास जो लॉन्च हुआ था। तो शायद से इसी प्राइस के आसपास हमें जो वो india में भी बारह जुलाई को जो वो देखने को मिल सकता है। अगर इसी प्राइस में आता है, थोड़ा सा और कम आता है, तो मेरे हिसाब से फिर ये फोन इतना भी बुरा जो वो नहीं है। क्या आपको यहाँ पे पता है कि जो क्वर्टी कीबोर्ड आज आप इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो आपके यहाँ पे इस वाले कीबोर्ड के अंदर हो या फिर आपके मोबाइल के अंदर हो, वो यहाँ पे क्रिस्टोफर शोल्स ने अठारह सौ अड़सठ के अंदर जो वो इन्वेंट किया था। लगभग से डेढ़ सौ साल हो गए हैं, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि यार ये अभी भी इन्वेंट हुआ होगा, लेकिन डेढ़ सौ साल पहले क्रिस्टोफर शोल्स ने यहाँ पे इस तरीके के क्वर्टी कीबोर्ड को यहाँ पे जो वो इन्वेंट किया था। तो आज की tech news यहाँ पे खत्म होती है। उम्मीद करता हूं आपको आज की tech news पसंद आएगी। अगर आपको पसंद है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए। मैं से आप लोग के लिए डेली tech news आता रहूंगा, आप लोग को ऐसे ही अपडेट करता रहूंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then, have a great day and always keep smiling.